नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Saachi Baat पर। आज हम बात करेंगे कि सावन के महीने में रुद्राभिषेक के महत्व, विधि और इसे करते समय रखने वाली बातों के बारे में। सावन का महीना भगवान शिव की उपासना के लिए विशेष माना जाता है और इस महीने में रुद्राभिषेक करने से अपार फल की प्राप्ति होती है। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। आपको बता दें कि इस बार यानी कि 2024 में सावन का महीना 22 जुलाई और इसी सोमवार से शुरू होने जा रहा है। सबसे पहले हम जानेंगे कि सावन में रुद्राभिषेक का महत्व क्या है। पुराणों के अनुसार सावन का महीना भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। इस समय में रुद्राभिषेक करने से भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त होती है, जिससे जीवन में सुख, शांति और समृद्धि का वास होता है। रुद्राभिषेक के दौरान भगवान शिव को जल, दूध, घी, शहद और पंचामृत से स्नान कराया जाता है। इससे भगवान शिव प्रसन्न होकर भक्तों की मनोकामनाएं पूरी करते हैं। अब जानते हैं घर पर रुद्राभिषेक कैसे किया जा सकता है। घर पर रुद्राभिषेक करने के लिए सबसे पहले शिवलिंग को स्वच्छ जल से स्नान करवाएं, फिर पंचामृत से स्नान करवाएं जिसमें दूध, दही, घी, शहद और शक्कर शामिल हो। इसके बाद जल से पुनः स्नान कराएं और शुद्ध वस्त्र से पोंछें। शिवलिंग पर बेलपत्र, धतूरा, आक और फूल चढ़ाएं। साथ ही गंगाजल, केसर, चंदन और भस्म का लेप भी करें। रुद्राभिषेक के दौरान शिव मंत्रों का जाप करें, जैसे ओम नमः शिवाय और महामृत्युंजय मंत्र। इसके बाद धूप दीप जलाकर आरती करें और प्रसाद बांटें। रुद्राभिषेक करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, आइए ये जानते हैं। रुद्राभिषेक करते समय कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना अति आवश्यक है। पूजा स्थल, सामग्री और स्वयं की शुद्धता का पूरा ध्यान रखें। पूजा के दौरान विधि पूर्वक पूजा करें और किसी भी प्रकार की त्रुटि ना करें। पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ पूजा करें और मंत्रों का सही उच्चारण और ध्यान का विशेष ध्यान रखें। तो दोस्तों, इस प्रकार आप घर पर भी रुद्राभिषेक कर सकते हैं और भगवान शिव की अपार कृपा प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो नीचे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आप हमारे आने वाले वीडियो देख सकें। धन्यवाद।